तीन महिने से दिली की सरकों पर दिली की सिमाओं पर किसान आंदोलों चल रहा है अभी तक कोई समधान नहीं निकला किसान आंदोलों को लेकर केंदर स्रकार का अब तक क्या रुख है तीन किसान काउन केंदर स्रकार की तरफ से मनाए गई सब्सक्राइब बंग पाएगा तब दोबारा बातचित हो पाएगी क्योंकि सारे किसान का इजानलत आते हैं कि केंदर्जदकार बातचित के लिए उको कब उड़ाएगी हलाकि आप लोग बार बार कहते हैं कि हमें एक फोन की दूरी पर है तो क्या संभावना आने वाले जों में लगते हैं क का बाप की और किसान की बातचित हों दिगर दिनों भारत सरकार ने क्रशी सुधार दिल लोग सभा और राज्य सभा से पारें कि यह जो कानून है यह किसानों की जिन्लिगी में बगलाव लाने वाले हैं एक लंबा समय बीट गया क्रशी के छित्र में जिन सुधारों के आवश्यत्ता थी वो सुधार संभाव नहीं हुए थी इस प्रकार के सुधार हों इस पर लगवर बीस वरस से किसानी के छित्र में काम करने वाली किसानी उनियन कई क्रशी छित्र में काम करने वाली विद्वान सरकारों में रहने वाले प्रतनी थी लगातार इस बात की कोशिस कर रहे थे कि ये सुधार हो जब वाजपई जी की सरकार के समय स्वामी नाथन जी की अद्धिक्स्ता में आयोग बना तो स्वामी नाथन आयोग ने भी इस प्रकार की रेक्मेंडिशन की थी कि क्रसी के छेतर में नीजी निवेश आना चाहिए और क्रसी के छेतर में जो बंदिसे हैं उनको खोलना चाहिए किसान को अपके फसल बेचने की आजादी होनी चाहिए फिर साथी साथ अगर हम देखें तो स्वेत कारी सनठन के नेता सरज्जोसी बारती किसान यूनियन के नेता महेंदर सिंग टिकेज साथ ऐसे तमाम सरे किसान संगठन हैं जो लगातार इस दिसा में मांग करते रहे कि ये कानूनी बदलाव हिंदुस्तान में किसान को परहदा देने के लिए होने चाहिए जब यूपियगी सरकार थी उस सरकार के समय तदकालीन परदान मंतरी मनमून सिंग जी तदकालीन क्रेशी मंतरी सरद पबार साथ वह भी समय समय पर अपने वक्तव्यों के माध्यम से इस प्रकार के रिफॉर्म आएं ये बात कहते रहें पूर पक्ष्णते और यूपियगी सरकार के समय महराष्ट के किरसी मंतरी के अध्यक्स्ता में एक कमेंटी बनी मुख्यमंद्री जी उस समय हर्याना के हुड़ा जी थी उनकी अध्यक्स्ता में कमेंटी बनी इन सब ने भी इस दिसा में अपनी रिक्मेंडेशन की ये अलग बात है कि उस समय जो सरकार थी वो कुछ दबाव और प्रभाव के करण इन तमाम सारी अनुसंसाओं के आधार पर विचार पूर्वत सोच समझ कर किसानों के हित्में किसानों की माली आलत सुधारने के लिए मोदी जी के नित्रतों में ये क्रसी सुधार बे पारित किये दे इसके पीछे सरकार की नियत भी अच्छी है और इसलिए नीती भी अच्छी बनी है इतने बड़े देश में स्वाबवेग रूप से लोग तंत्र में मत मतंतर होना स्वाबवेग है कुछ लोगों को इन कानूनों से परिशानी है लेकिन परिशानी क्या है यह कोई बताने को तयार नहीं यह ना किसान यूनियन के नेता बताने को तयार है ना ही किसी राजने तेक डल के नेता बताने को तैया ले किया यही वज़े है कि करीब 32 दिन हो गए तो अमर साब 22 जनवरी को आपकी 11 या 12 दोर की बाचीत हुई थी उसके बाद से बाचीत नहीं हो पाई है हाना कि मौर साब ने भी कहा कि एक कुल दूर है वह कुल यहां से जा दिली की सिमाओं पर बैठे हुए हैं उनके मन में कई सारी संसे हैं जो डाउट से तत्य सत्य और किसाना अंदोलन जो आपने एक चिठी भी लिखी है किसानों के नाम खुली चिठी लिखी है इसमें का है कि उनके हितों का जो है हनननी होगा और पूरा ध्यान रखा जाएग कि जो अनुबंद होगा वो अनुबंद नाम पर तो नहीं होगा वो होगा किसान की जमीन पर ही कि फ़लानी कंपनी के लिए इतने एकड़ में गेहों का प्रडूस करना है या धान का करना है तो उसको मन में एक सवाल यह उठता है कि कहीं मेरी जमीन ना चली जाए एक बहुत पर किसान बैठें उनका सबसे बड़ा संसे और आप से लगातार बात भी हुए इस वारे में वो कैसे सरकार दूर करना चाहेगी यह एक बड़ा उनके मन में यह डौट है इसको कैसे कि बियर पर मैं समझता हूं कि भारत सरकार के किसी निर्णे के बारे में किसान को संका करने की जरूरत नहीं है कोई भी सरकार कभी भी किसी भी कीमत पर ऐसा निर्णे नहीं कर सकती जिससे किसान का आयत हो कि जहां तर कॉंटेक्ट फार्मिंग का सवाल है हर्याना और पंजाब में तो अभी भी कॉंटेक्ट फार्मिंग एक्ट है करीब एक सवाला एकड़ जमीन को रही है तो उस एक्ट के होने के बाद किसी किसान की जमीन चली गई गया हमने जो एक्ट बनाया वो एक्ट प्रो किसान है और उस एक्ट को और आप राज्जी सरकारों के एक्ट को देखेंगे तो आपके ध्यान में आएगा पंजाब सरकार के एक्ट में अगर contact farming में किसान की गलती होगी तो किसान चेल भी जा सकता है उसे सजा भी हो सकती है और उस पर जोरवाना भी हो सकता है contact farming एक जब हमने बनाया तो हमने इसको इसलिए बनाया कि कुल मिलाके देश भर को एक platform मिल सके contact farming के मात्यम से किसान मेंगी फसलों की और आकरसित हो सके किसान टेक्नलोजी से चुड़ सके किसान अच्छी गुडवत्ता का अपना उत्पादन कर सके वैस्विब मानकों के अनुसार वा खेती कर सके और उसको ववाई से पहले अपने फसल की कीमत तरह करने का अधिकार किसान का डर है किमीन चली जाएगी किसान हें मानता हैं कि मैं बड़ी बड़ी कंपनियुों का बंदवा हो जाएँगा आप क nombreux किसान की इत्पाद अबढ़ जाएंगा उप में मैं समस्कित ऑं कि कि सान को इस भर से मुःठ होना वे द sled किंए अ हमने जो contact farming act बनाया है उस act में साफ साफ लिखा हुआ है कि इस act के अंतरगत सिर्फ किसान की फसल का contact होगा इसकी भूमी से संबन्दि किसी भी प्रकार की लिखा पड़ी नहीं हो सकती अब जब कानून में ये लिखा हुआ है कि भूमी के बारे में कोई भी लिखा पड़ी नहीं की जा सकती तो जमीन जाने का सवाल ही यह वो लोग है जो वसु स्थिधी में फिसानों को गुम्राह कर रहे हैं उनकी जमीन चली जाएगी ऐसा ध्रहम पहलाने के यह असपशल कोशिस कर रहे हैं पूरा देश भी दो है झेंथयर हैं लेकिन किसान ही कहते है इस एक्ट के माध्यम से बुआई से पहले किसान के फसल का मूल किसान तय करेगा जो तैय मूल होगा उसी पर एग्रिमेंट होगा इस एक्ट में ये भी प्रावधान है कि मालो थोड़ी दिर के लिए केले की खेती हैं और वस्त मूल ये तैय हुआ कि भी दस रुपए किलो केल का कांटेक्ट हम करते हैं लेकिन फसल आई तो केला बीस रुपया के लो हो गया तो ये भी प्रावधान किया गया है कि जो बढ़ा हुआ दस रुपया है उसमें से भी एक हिस्सा बॉनस के रूप में किसान को देना पड़ेगा नंबर वन दूसरा किसान इस एग्रिमेंट से क किसान पर बंदिस नहीं है लेकिन कमपनी कभी भी बैग नहीं हो सकती तब तक जब तक एग्रिमेंट में लिखी हुई रकम को किसान को वो अदाय नहीं का इससे ज्यादा प्रो फार्मर एक्ट नहीं हो सकता विवाद की दृष्टी से एग हो जाता थांपनी में और पिसान में फिर क्या होगा थाने जाना होगा अधाने जाना होगा हाला कि उसमें संशोधने करने को तयार थे तोड़ा हो भी वाद की स्थिदी में हमने बहुत सोच समझ कर SDM कि विवाद का निर्ड़ें करेगा उसकी अपील कलेक्टर के यह हो सब्सक्राइगे लोगों को ऐसा लगता है कि नियाले में जाने का अधिकार होना चाहिए नियाले में खिसान जाना चाहता है तो इसमें तिसी को कोई आपकी नहीं हो सकता है लेकि हम लोगों ने बहुत विचार पूर्वत HDM को इसलिए रखा था कि किसान और गाओं के सबसे नजदी के अगर कोई लिगाई है तो वो HDM HDM को कानून में बाधा जा सकता है कानून के माधियम से HDM को निर्देश दिये जा सकता है और इसलिए हमने HDM को कहा कि 30 दिन के भीतर आपको निर्डें करना पड़ेगा ये कानून में प्रावधान लेकिन संसे और फिर भी बनाई रहा साथ ही साथ हमने HDM को यह भी कहा कि अगर गलती किसान की होगी तो किसान से उतनी ही बसूली की जा सकती है जितना आदान के रूप में खिसान ने प्राप्त किया लेकिन अगर गलती व्यापारी की होगी तो व्यापारी से वह वसूली तो की ही जाएगी जो एग्रिमेंट में लिखी हुए लेकिन उस पो डेड़ सो परसेंट का जूरवाना भी किया जा सकता है नियायले हमारे देश में सरवोच सहस्ता है नियायले पर किसी प्रकार का प्रस नहीं है लेकिन हम सब इस बात को भली बात ही जानते हैं कि नियायले की अपनी विरस्ता इतनी है कि कोई भी एक किसान अपने कुछ फसल के मूले को लेकर नियायले में जाएगा तो उसको कितने दिन में नियाय मिलेगा हम को नहीं कह सकते कि कि आप कल नेड़ेन दीजिए हैं कि सट्पयों कानुन सकते हैं कि आप तीजदिन में जीह है तो तीज दिन मेंब नेड़ा तो और इस भर हो रहा है рублей नहीं चाहिए लेकिन में नमतन समंतन मुले कोई है है किसानों का यह मानना है या फिर जो लीड कर रहे है इस आंदोलन को पूरे को उनका यह कहना है कि अनुबंध हो गया ठीक है कॉंट्रेक्ट फार्मिंग में अलग से वह लेकिन जब अगर मंदी के बाहर कोई वैपारी किसान से फसल खरीद रहा है और वह थोड़ा बहुत ज जब मंदिया धीरे-धीरे खतम हो जाएंगी यह एक संका जो है लोगों के बीच में है जो बैटे हुए धन्यों किसान उनके बीच में भी है कि धीरे-धीरे यह MSP खतम करने का आपकी और से कहा गया इस पत्र में भी आपने इसमें कि MSP है ठी और रहेगी लेकिन एक सब्सक्राइब के लिविटेट टाइम तक उसके उसके आगे क्या होगा जब मंदिया दीरे-दीरे कम होती चली जाएंगी बिहार में भी यह हुआ दोजार पांस से नहीं है कि दिखिए इस देश में कि कुछ लोग ऐसे हैं जो हमेशा भ्रम फ्हलाने की राजनीती करते हैं क्यों मैं आपके माधियम से किसानों को कहना चाहता हूं एसे लोगों से हमें सावधान रहना चाहिए पिछले शे वर्षों में भी अनेग निर्डएफ ऐसे हुए हैं जो देश इतके समाज इतके राज इतके लेकिं उस समय भी उन लोगों ने अलग-अलग चेहरा बदल के डाउट फैलाने की भरसक कोशिस की जहां तक MSP का सवाल है MSP को हाउस के फ्लोर में जब मैंने कहा तो हाउस से बड़ा तो लोगतंत्रिक छेत्र में कोई दूसरा सदन होता नहीं लोगसबा और राजिस सबाब में मैंने फ्लोर पर कहा कि बई MSP थी है और रहेगी देश के प्रधानमंद्री ने कहा MSP जारी रहेगी देश के 81 करोड लोगों को PDS बांटना है तो वफर इस्टॉक रखना ही पड़ेगा उनको वित्रित करना है तो MSP पर हमें खरीदना ही पड़ेगा यह हमारा कानून भी कहता है यह सामान ने मानवी को समझ में आने वाली बात है MSP खतम हो जाएगी ऐसा धरम पहलाके किसानों को गुम्रा करने की जो इस्तिती है वह निश्य दुरूप से दुर्वागे पूर्ण है और जो मूल किसान है मैं उससे सावदान रहने की अपील करता हूँ लेकिन जहां तक APMC मंडी का सबाल है तो APMC राज्य के एक्ट से बनती है राज्य चाहेगा तो APMC रहेगी राज्य नहीं चाहेगा तो APMC नहीं रहेगी एक बात राज्य के APS को हमारा जो APMC है वो OVERट है करता ही नहीं हमारा कानून किसान को इस बात की स्वतंत्रता देता है कि आप चाहो तो मंडी में अपना उत्पादन बेचो और आप चाहो तो अपने घर से खेट से वेराउस से कहीं भी किसी को भी किसी भी कीमत पर बेचो हमने सिर्व इतना किया है कि किसान की जो फसल है उसकी खरीद विक्री अगर APMC प्रेमाइसेस के बाहर होगी तो उस पर न तो राज्य का कोई टेक्स लगेगा ना केंदर का कोई टेक्स लगेगा अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि किसी भी टेक्स को खतम करना यह ज़्यादा अच्छी बात है या किसी भी टेक्स को आरुपित करना यह ज़्यादा अच्छी बात है राजिय का एक्ट है, वह किसान की फसल पर टैक्स लगाता है, केंद सर्कार का टैक्स है, वह किसान की फसल को टैक्स से मुक््त करता है, तो खिसान का फएदा काईम है? लिर्ट को जो सरकालिमंदिया थे तो किसान के अपन्जाब कि इसमीर और मंडी में तो प्राइविट मंडी क्यों जूरूर सब्सक्राइव किसान की सम्रद्धी पंजाब में मंडी के करण नहीं आई सरकार ने ध्यान दिया हर्याना और पंजाब के खिसानों ने मेहनत करी उसके करण हर्याना और पंजाब ने समरत दियाई दीरे दीरे अब दूसरे राज्जों ने भी खेती करना सुरू कर दिया तो बहुत सारे राज हरियाना और पंजाब से भी आगे खेती के मामले में चले गए इसमें मंडी का योगदान है ऐसा मानने का कोई करण नहीं मैं आप से पूछना चाहता हूँ दूद की मंडी कहा है मैं दूद का उत्पादक हूँ मैं अपना गुजरात में बेचूं महराष्ट में बेचूं दिल्ली में बेचूं और भाव बढ़ागे बेचूं कंपर बेचूं ये मेरी मर्जी पर निर्वर करता है दूद का पूरा नेटवर्फ देश वर में चल रहा है काहा है मंडी लेकिन सवाल यह तो दूद को तो खर लंबे स्टाम तक प्रिक्योरिया स्टोरिज नहीं किया जा सकता अब जो किसान नेताओं की और से बात कई जा रही है कि आने वाले वक्त में जब इतने प्राइवि कैसे क्लियर करेंगे आप आप कैसे लोगों को समझाएंगे कि वह यह तिजूरियों में नहीं होगा यह आपके बले के लिए किसान संगठान किसान नेता ये भी कहते है की दूद को लेकर वे आप लोग आने वाले दिन में को कानून ले आएंगे जो किसान एक भैस रखते ह लाए रखता है दूद्ध बेसका अबना गुजारा करता है उसको भी कोई ना को आप लोग उसे पर्मिट लेना पड़ेगा उसकी भी फीज देनी पड़ेगी किसानों को तो इस बात का भी डर है देखिए दरसल यहीं में कह रहा हूं यह समस्या किसानों की नहीं है यह समस्या किसान नेताओं के हो सकति है राजनेतिक नेताओं के हो सटि Yes किसान यूनियन ने आ यह बात कहां से आई कि दूद पर कोई टक्स लाग जागा जब मैं सारी फसल पर टेक्स खटम करने के लिए कानून बना रहा हूं तो मेरी सरकार की दिसा एक रहेगी कि किसान की फसल पर से सभी प्रकार के टेक्स खतम हो सभी प्रकार का इस्पेक्टर राज खतम हो तो यह बात कहां से आ रही कि दूद पर भी ऐसा कर देंगे दूसरा कोई भी चीप तिजूरी में तब जाती है जब उसकी सौड़ेज होती है आज देश में खाद्यान रखने के लिए जगा उपलब्द नहीं है कितनी बर्बादी है सरकारी खरीद करने के बाद कितना खाद्यान सड़ता है इसकी लोगों को कलपना नहीं है जब हम सरकारी खरीद करते हैं तो सरकारी खरीद में पैसा अलग लगता है वांकि उसके बंडारण से लेके बांकि ट्रांस्पोर्टेशन में पैसा अलग लगता है और साथ ही साथ आज खाद्यान की द्रश्टी से हम अतिसेस राज्य हो गए तो जब हमारे पास इतना माल है कि जिसको रखने की जगे नहीं है तो यह तिजोरी व पाली बात उन्हीं लोगों के दिमाग में आ सकती है जो किसी कानून में दुस्प्रचार कैसे किया जाए इस चीज को खोजने की कोसिस करते हैं यह बात किसान भाईयों को बेहनों को समझना चाहिए कि दुस्प्रचार जो लोग कर रहे हैं उससे अगर हम साथान नहीं रख रहे हैं कि आप लोग FCI को खतम करना चाह रहे हो बंडाने के लिए अंबानी अडानी बड़े बड़े बुड़ाओं बना रहे हैं सोचल बीडिया पर तस्वीरे भी वाइल होती है इन बातों में कितना कदम है कुई आंकडाओं किसने कितने एक बड़े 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 ब पर डेमेज हो जाता है तो पाकी और गोदाम बने और बेहराउस बने यह वक्त की चरूत है और इसलिए मोदीजी ने एक लाग करोण रुपय का इंफास्टिक्चर फंड प्राउधित किया है पचास हजार एप्पियो बनाने की कारिक्रम प्रारम किया है जिससे इस देश के छोटे और सीमान किसान है उसकी तागत बढ़े वो मेंगी फसलों की और आकरसित हो वो टेक्नोलोजी से चुड़े इसलिए के सी सी के मातियम से पहले साथ लाग करोड रुपया मिलता था किस के सी सी के मातियम से किसानों को दिलाने का काम किया और आपको ध्यान होगा कि फर्वरी बीस में हमने दूसरा ड्राइब लिया कि के सी सी में जो बचे हुए किसान है उनका उनको चोड़ने के लिए अभ्यान चलाएंगे बीस तो पूरा कोवेट में ही गया ना आदा समय तो लोगडाउन में गया लेकिन आपको आशर होगा फर्वरी बीस को मोदीज ने अभ्यान की सुरुआत की मार्च में लोगडाउन आ गया फर्वरी से फर्वरी आज बारह मैने हुए इसी बीच में हम लोगों ने एक किसानों को एक लाग सभान हजार करोड़ रुपया केसी सी दिया है लेकि सवाल भी लोगडाउन में बिल लाने पे उठें कि इतने क्या ज़ति थी कि लोगडाउन में क्वे अध्यादेश के जरें जो है वो खनून लेकि आना पड़ रहें सरकार को बीडिदिकिये ओर्डि और ऐसी इस्तिती में किसान की फसल कटाई के लिए खड़ी थी तो उस समय अगर किसान की फसल नहीं खरी दी जाती और केदर नहीं बढ़ाई जाते और रिफॉर्म नहीं किया जाता तो किसान की फसल बेचने में किसान को दिक्कत आती तो इसलिए और्डनेस आया और्डनेस म यह तो क्या है कि वो लोग जो भाना डूड़ रहे हैं कि कोभीट में ओर्डेंस क्यों आया मैं तो ओर्डेंस क्या किसी से पूछ कर लाया जाता है देश की आवशकता को सरकार पहेंचानती है प्रयदान मंद्री नरेद रबोदी जी खेती गाओं गरीब किसान के परेत få Image देन्ट रात सोचते रहते हैं कब क्या深 Waiting करना है कि जब करने की इस्थिति आती है तो करने का साहस करते हैं और इसी बात की तखलीफ है लोगों को कि में बोदी जी नहीं साहस क्यों किया लेकिन साहस तो आपने कर दिया आप बार बार कहरें कि मंडिक खत्म होगी में स्क्राइब किसान की बहुता नहीं को हुए और बता रहे हैं लेकिन इसे सिंपल से ती लाई समझे नहीं आहरे कियो दिकत कहां पे तोरेखेस मैं करोड करोड किसानों को यह बात समझ में हा रहे है लिकन जो उच्छलोंग इस लोग हैं जिनका मोलिव दूसरा है वो लोग जान बूझकर वो समझने को तयार नहीं है भारत सरकार किसानों के प्रतिक पूरी तरह संवेदन सील है हमने किसान यूनियन के साथ बारा बार बारता की है उन्होंने हमको यह नहीं बताया इस कानून में काला क्या है हमने लोगसभा में राजसभा में सब पार्टी के नेताओं के भासन सुनें वो गाली तो दे सकते हैं लेकिन वो यह नहीं बता पाए कि इस कानून में काला क्या है और इसलिए मैं आज भी बहुत जिम्मिवारी के साथ यह कहना चाहता हूं कि भारत सरकार किसान यूनियन और किसान आंदोलन के साथ संबेदन सीलता के साथ बेवार कर रही है हमारी प्रदिवदता है देश का किसान हमारे लिए सम्मान का पात्र है वह अनदाता है किसी भी सीमा तक जाकर हम उसकी जायज समस्या को हल करने में भरोसा रखते हैं हम पहले भी बारता करते रहें, आने वाले कल में जरूरत पड़ेगी, तो सरकार फिर बातचीत करेगी, हमने किसान यूनियन के साथ बातचीत भी की, किसान यूनियन की चर्चा के दोरान जो बातें समझ में आई, उसके आदार पर उनको निराकर्ण करने का प्रस्ताओं भी दिया, उ करने के उसके बावजूद भी वो लोग नहीं माने, तो हमने उनको कहा है कि अब आप क्या चाहते हो, आप बताओ, रिपिल के अथरिक जो प्रस्ताओं आपका हो, वो प्रस्ताओं आजाएगा तो हम बारता कर लेगी, यानि कानून वापिस होंगे नहीं, जो भी वो बदल किसान कानूनों में कौन सा क्लाज है, जो किसानों को तकलीप पैदा करता है, वो बताओ, हम उसको संसुधन करने के लिए तयार है, मैंने ये भी कहा है, कि अगर सरकार संसुधन करने को, कानून को इस्थगित करने के लिए तयार है, इसका माइना ये नहीं लगाया जाना च ये किसान कानून में कोई खराबी है ये किसान कानून किसान के हित में हैं खेती को आगे बढ़ाने वाले हैं और आने वाले कल में समय इस बात को सिद्ध करेगा कि इन कानूनों के मात्यम से खेती के छेत्र का युदान देश के जीडीपी में बढ़ेगा तो ये थे देश के क किर्सी मंतरी नरदिंद तोमर जी जो कहरे हैं कि आने वाले वक्त में इन कानुनों की़ वजेसे खेती कीवजेसे खासकर देशफी में किसानों कंन या घेती का योगदान बड़ेगा bliss इसा उन्होंने यह कहा कि सरकार हमेशा तयार है किसानों के साथ पॉजिटिव बातचीत के लिए उन्होंने खहा है कि MSP पे संसे नहीं रहना चाहिए किसानों को हलाकि कितना ये संदेश उनका पौश्टा किसानों तक ही हो गया है